हेलो नमस्कार दोस्तों, welcome back my YouTube channel law with RONIT. दोस्तों आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। दोस्तों एक नए वीडियो के साथ आ रहे हैं जो कि यूपी PCS-J के लिए ये वीडियो है और दोस्तों ये इंफॉर्मेटिव सेशन होगा जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा। इसलिए इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि ये लोक सेवा उत्तर प्रदेश के द्वारा ये न्यूज़ जारी किया गया है। और दोस्तों इसमें आप देख रहे हैं कि ओटीआर के बारे में बात किया जा रहा है, वन टाइम रजिस्ट्रेशन के बारे में बात किया जा रहा है जो कि मैंडेटरी कर दिया गया है यूपी PCS-J के लिए। जो अपकमिंग अब वैकेंसीज आएंगी इसके लिए ओटीआर कराया जा रहा है। यहाँ पे देख लीजिए आप लिख रहा है PCS-J मेन मेंस के लिए, मेंस के अभ्यर्थियों के लिए ओटीआर जरूरी है। मीन्स कि ये ओटीआर कराना अब आपके लिए इंपॉर्टेंट हो गया है। देखिए मुख्य परीक्षा के आवेदन में ओटीआर नंबर की होगी आवश्यकता। जो वन टाइम रजिस्ट्रेशन है, ये वन टाइम रजिस्ट्रेशन की बात कही जा रही है। ये दोस्तों ये क्या कहा जा रहा है इस पर हम विशेष रूप से प्रकाश डालने वाले हैं। अब देखिए इसको, इसके बारे में हम यहाँ से आपको बताने वाले हैं। PCS-J मेंस के अभ्यर्थियों के लिए ओटीआर जरूरी। ये ओटीआर होता क्या है, ये किस प्रकार से वर्क करता है, इन सभी चीज़ों के बारे में हम यहाँ से जानने का कोशिश करेंगे। देखिए दोस्तों मुख्य परीक्षा के आवेदन में ओटीआर नंबर की होगी आवश्यकता। अब ये क्या है, ये प्रयागराज से न्यूज़ आया है और इसी न्यूज़ के बारे में हम चर्चा करेंगे। देखिए पहले तो आप यहाँ पे शॉर्ट न्यूज़ देख लीजिए। शॉर्ट न्यूज़ क्या कर रहा है, एक अप्रैल के बाद सभी विज्ञापनों में वन टाइम रजिस्ट्रेशन कराना अनिवार्य कर दिया गया। और ये किसके द्वारा किया गया है, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा इस प्रकार का किया गया है जो कि मैंडेटरी किया गया है। उत्तर प्रदेश राज्य न्यायिक सिविल जज जूनियर डिवीजन परीक्षा 2022 की मुख्य परीक्षा के लिए आवेदन करने वाले अभ्यर्थियों को उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग यूपीपीसीएस की नई व्यवस्था के तहत वन टाइम रजिस्ट्रेशन कराना होगा। अब देख लीजिए जो ओटीआर का जो फुल फॉर्म बताया जा रहा है, ये वन टाइम रजिस्ट्रेशन कराना होगा, अनिवार्य कर दिया गया है। ये सभी लोगों के लिए अनिवार्य कर दिया गया है और ख़ास करके विशेष उनके लिए अनिवार्य कर दिया गया है जो कि यूपी PCS-J का जो प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन दे लिए हैं, जिनको लगता है कि नहीं मेरा, मैं कट ऑफ पार कर चुका हूं या कट ऑफ में मैं हूं, तो वो क्या कर सकते हैं, अपना ओटीआर फाइल करवा सकते हैं, मीन्स कि अपना वन टाइम रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं वेबसाइट पर जा करके। ठीक दोस्तों, आयोग ने अपनी सभी परीक्षाओं के लिए, ये सिर्फ और सिर्फ यूपी PCS-J के लिए नहीं किया गया है या किसी विशेष परीक्षा को देखते हुए, ये सभी परीक्षाओं के लिए किया गया है, ओटीआर सिस्टम लागू किया गया है। अब इसमें देखिए क्या कह रहा है, एक अप्रैल 2023 से ओटीआर अनिवार्य कर दिया जाएगा। मीन्स कि आप कोई भी फॉर्म भरेंगे जो कि यूपी PCS-J से, मीन्स कि जो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग का फॉर्म होगा उसके लिए आपको ओटीआर वहाँ पे फाइल करना पड़ेगा। ओटीआर अपना, जैसे हम लोग वेरिफिकेशन करवाते हैं, जैसे कि हम लोग अपना कोई भी किसी भी प्रकार का वेरिफिकेशन करवाते हैं, जस्ट उसी लाइक ये वेरिफिकेशन होता है कि ये वेरिफिकेशन हो जाएगा, हमारा सारा डॉक्यूमेंट जो रहेगा वो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के पास ऑलरेडी ही सबमिट रहेगा। बस हमको ओटीआर नंबर डालना है, बस ओटीआर नंबर से हमारा पूरा डिटेल आ जाएगा, वही दे रहा है। हालांकि PCS-J 2022 का विज्ञापन पिछले साल 10 दिसंबर को जारी किया गया था और प्रारंभिक परीक्षा 12 फरवरी 2023 को आयोजित की गई थी। आवेदन के वक्त ओटीआर की व्यवस्था को लागू नहीं किया गया था। जब हम लोगों ने फॉर्म भरा था यूपी PCS-J का, जो कि दिसंबर में फिल करवाया गया था 10 दिसंबर को, तो उस समय ओटीआर की व्यवस्था नहीं लागू की गई थी। लेकिन अब क्या कर दिया गया, अब ओटीआर की व्यवस्था लागू कर दिया गया। लेकिन अब PCS-J 2022 के प्रारंभिक परीक्षा का परिणाम आने के बाद मुख्य परीक्षा के लिए सफल अभ्यर्थियों को अनिवार्य रूप से पंजीकरण कराना आवश्यक हो जाएगा। मीन्स कि ओटीआर आप लोग रजिस्ट्रेशन करवा लीजिए। दोस्तों इसमें चूक ना करिए, नहीं तो फिर आपके लिए दिक्कत ये कॉज करेगा। मेरी यही रिकमेंडेशन है कि आप ओटीआर अपना करवा लीजिए, वन टाइम रजिस्ट्रेशन आप करवा लीजिए। वन टाइम आप रजिस्ट्रेशन करवा लेते हैं तो आप सेफ रहेंगे। आप मेन एग्जामिनेशन देने के लिए यहाँ पे अच्छा, अच्छे तरीके से जाएंगे, आपको किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अब जो इन्फॉर्मेशन दे रहा है ये बेसिक इन्फॉर्मेशन है। PCS-J के 303 पदों के लिए भर्ती निकाली गई है। इनमें अनारक्षित वर्ग के लिए 123, ओबीसी के लिए 81, एससी के लिए 63, एसटी के लिए और कुछ ईडब्ल्यूएस के लिए 30 पदों को शामिल किया गया। PCS-J मुख्य परीक्षा 23, 24 एवं 25 मई 2023 को प्रस्तावित है। दोस्तों ये आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। जो UP PCS-J main examination देना चाहता है, जिसको लगता है कि मैं कट ऑफ के अंदर हूँ और मुझे मेन एग्जामिनेशन देने का मौका मिलेगा, उसके लिए इन्फॉर्मेशन है कि जो परीक्षा आपका मेन एग्जामिनेशन होगा वो 23, 24 एवं 25 मई 2023 को ये प्रस्तावित है। आयोग की ओर से जारी दिशा निर्देश के अनुसार मुख्य, मुख्य परीक्षा के लिए जो भी अभ्यर्थी सफल होंगे उन्हें मुख्य परीक्षा के लिए आवेदन करना मीन्स कि ओटीआर नंबर की आवश्यकता होगी। यहाँ पे ओटीआर नंबर की आवश्यकता होगी। आप जा करके वेबसाइट पर ओटीआर नंबर अपना डलवा सकते हैं। अभ्यर्थियों से कहा गया है कि वे ओटीआर के तहत रजिस्ट्रेशन कराना अपना ओटीआर नंबर शीघ्र प्राप्त कर ले। मीन्स कि जिसको लगता है कि हाँ मैं कट ऑफ में हूँ तो वो जा करके ऑनलाइन जहाँ से फॉर्म वो फिल कराता है, चाहे जैसे भी हो उस तरह से जा करके अपना ओटीआर नंबर वहाँ पे जनरेट करा ले, क्योंकि ओटीआर नंबर की आवश्यकता होगी। अब देखिए ओटीआर नंबर प्राप्त होने से PCS-J अभ्यर्थियों को आगामी परीक्षाओं के आवेदन में ज़्यादा माथापच्ची नहीं करनी होगी। मीन्स कि एक बार आपने ओटीआर रजिस्ट्रेशन नंबर ले लिया तो वो आपका परमानेंट हो जाएगा। बस आप कहीं भी जाएंगे, जैसे एज यूजुअल आधार कार्ड का जो आपका नंबर होता है, नंबर डालते हैं, आपका पूरा डिटेल आ जाता है, आपका निवास कहाँ है, आपका घर कहाँ है, आपका फोटो कहाँ है, आपका रेटिना कहाँ है। एज यूजुअल ये भी है ओटीआर नंबर। एक बार आप ओटीआर नंबर डालेंगे, आपका पूरा डिटेल खुल करके आयोग की वेबसाइट पे आ जाएगा। ज़्यादा माथापच्ची नहीं करनी होगी। उन्होंने अन्य परीक्षाओं के लिए आवेदन में विस्तृत विवरण नहीं भरना होगा, क्योंकि रजिस्ट्रेशन कराने के बाद आयोग के पास उनका पूरा विवरण उपलब्ध हो जाता है, इसीलिए यह कराया जा रहा है। अब देखिए यहाँ पे लिख रहा है, आयोग की ओर से स्पष्ट किया गया है कि 1 अप्रैल 2023 के बाद आयोग की ओर से जारी सभी विज्ञापनों में ओटी, ओटीआर अनिवार्य कर दिया गया है। जिन परीक्षा में ऑनलाइन आवेदन किया जा चुका है और उनकी मुख्य परीक्षा का आयोजन भविष्य में होना है, उन अभ्यर्थियों को भी मुख्य परीक्षा का आवेदन ओटीआर नंबर के आधार पर ही भरना होगा। दोस्तों ये बेसिक इन्फॉर्मेशन थी जो कि इन्फॉर्मेशन आ रहा था उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा। ये इन्फॉर्मेशन मेरे को लगा कि आप लोगों को देना अनिवार्य है, जो कि UP PCS-J के लिए अपीयर हो रहा है, उसके लिए मैंने ये इन्फॉर्मेशन लेकर आया हूँ। दोस्तों हम UP PCS-J के मेन आंसर राइटिंग के बारे में मैं आपको डेली बता रहा हूँ। मैं डेली आप लोगों के लिए मॉडल आंसर लिख करके ला रहा हूँ, बोथ लैंग्वेज में, हिंदी में भी लिख करके ला रहा हूँ, इंग्लिश में भी लिख करके ला रहा हूँ। अब जिस लैंग्वेज में आप सूटेबल हैं उस लैंग्वेज में आप उसको कर सकते हैं, उस प्रकार से आप रिवीजन कर सकते हैं, उस प्रकार से आप देख सकते हैं। और साथ साथ बिहार का जो प्रीवियस जो कि प्रीवियस ईयर पेपर है, उन सभी प्रीवियस ईयर पेपर को मैं कंडक्ट करवाने वाला हूँ 28 तारीख से, जो कि हमारा HATTISGARH JUDICIARY का एग्जामिनेशन अभी होने वाला है 26 तारीख को। ये एग्जामिनेशन ओवर हो जाए उसके बाद से मैं बिहार पे लगूंगा, बिहार का पूरा प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्व कराऊंगा, जीके का भी कराऊंगा और उसके साथ साथ लॉ का भी पेपर मैं कंडक्ट करवाऊंगा। तो दोनों दोस्तों ये रहा इन्फॉर्मेशन। दोस्तों एक इन्फॉर्मेशन और देना चाहता हूँ, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और बेल बटन दबाना बिल्कुल ना भूलिएगा, जिससे मैं कोई भी लेटेस्ट अपडेट लेकर के आ रहा हूँ उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से रिगार्डिंग या PCS-J के किसी भी स्टेट के PCS-J के रिगार्डिंग, तो वो आपको आसानी से मिल सके। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।